तो भट्ठा पे जा करके Laxman Instagram का स्टार कैसे बन गया?
ये अगर आप मजदूर हैं तो सोशल मीडिया आज इतना बड़ा चीज़ है ना, आपको धूल में से उठाकर फूल बना देगा।
क्या क्या करवा सकता है social media Laxman ji?
Social media कैरी मिनट ही बना सकता है।
हाँ।
<laughs> मतलब कि असली घर तो तेरा मेरा भट्ठा ही था।
<laughs>
बदल जाओ वक्त के साथ, यह वक्त बदलना सीखो।
हाँ।
बदल जाओ वक्त के साथ, यह वक्त बदलना सीखो। मजबूरियों को मत कोसो, हर हाल में चलना सीखो। वक्त नूर को बेनूर कर देती है, छोटे से जख्म को नासूर कर देती है। ऐसा कौन होगा जो अपना घर गली छोड़कर परदेश जाना चाहता है?
हम्म।
ऐसा कौन होगा जो अपना घर गली छोड़कर परदेश जाना चाहता है, लेकिन वक्त और हालात सबको मजबूर कर देती है। इंसान कितना भी छोटा हो ना, उसका सोच बड़ा होना चाहिए यार।
मतलब कि आपका बचपना और मम्मी पापा का पूरा जवानी भट्ठा पे बीता, आप ये बोल रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। एक इंसान अगर कोई गरीब रहता है तो उसका ज़िंदगी जो होता है ना, बचपन जो होता है मजदूरी में बीत जाता
आज Instagram पे इनके 2.2 Million फॉलोअर्स हैं। डिजिटल
कम कीमत में बेहतर इलाज देना मेरी प्राथमिकता। धनगिरी अस्पताल मरीजों का पहला विश्वास हमारी सुविधाएं। Laparoscopic laser surgery, general open surgery, मूत्र रोग, किडनी एवं प्रोस्टेट सर्जरी दूरबीन से, गांठ, कैंसर, स्तन, बच्चेदानी एवं स्त्री संबंधित surgery, gall bladder, plastic surgery, dialysis एवं गंभीर रोग इलाज, कैंसर एवं ट्यूमर सर्जरी के साथ 24 घंटे इमरजेंसी सुविधा। विशेष जानकारी के लिए संपर्क करें।
नमस्कार, प्रणाम, मैं Amit Chaurasiya और आप देख रहे हैं Nalanda Dastak. हमारी मौजूदगी है नवादा जिला के गांव में और हमारे बगल में जो धुरंधर बैठे हुए हैं वो किसी परिचय के मोहताज नहीं है। इनका नाम है Laxman चौहान। आज से पहले भट्ठा पे रहते थे, काम करते थे और भट्ठा पे से ही सोशल मीडिया का इनका जर्नी स्टार्ट होता है और सोशल मीडिया इनको स्टार बना देता है। आज Instagram पे इनके 2.2 Million फॉलोअर्स हैं। डिजिटल मीडिया के सभी प्लेटफॉर्म पे ये फनी वीडियो बनाते हैं, मोटिवेशनल वीडियो बनाते हैं, डांस करते हैं, मतलब कि जो भी चीज़ें होती है अपने दर्शकों को परोसते हैं और दर्शकों को मनोरंजित करने का काम करते हैं। आजकल के ज़माना में सोशल मीडिया का क्या महत्व है आए दिन देखने के लिए मिलता है। सड़क पे कोई लोग गाना गा रहा होता है, रातों रात वो स्टार बन जाता है। और उसी के बीच हमारे बीच क्या बोलते हैं कि वार्तालाप करने के लिए मौजूद हैं Laxman जी। छोटे से गांव के रहने वाले हैं, एक अच्छा घर भी नहीं है रहने के लिए, लेकिन हम इनसे जानते हैं कि आखिरकार गांव के रहने वाले Laxman सोशल मीडिया को अपना करियर कैसे बना लिए। भट्ठा पे काम करते थे, सोचिए आप, मतलब कि भट्ठा पे काम करने के लिए वो जाते हैं जिनके पास फाइनेंशियल कंडीशन बहुत ख़राब हो, लेकिन उसके बावजूद भी भट्ठा पे काम करते करते सोशल मीडिया को अपना करियर बनाए, अपना प्रोफेशन बनाए। Laxman भाई, सबसे पहले आपको हमारे चैनल पर स्वागत है।
है। धन्यवाद। और बहुत अच्छा लगा कि भैया लोग आए हैं और एक ऐसे गांव में आए हैं जहाँ पे मतलब कोई नहीं जानता है। पहली बार मतलब कि लोग कोई आए हैं पूछने के लिए हम लोग का हाल चाल, अच्छा लग रहा है।
चलिए Laxman जी, हम आपसे यही जानना चाहेंगे कि सोशल मीडिया पे आप काम करते हैं, पहले भट्ठा पे काम करते थे, बचपन से लेकर के अब तक का जर्नी कैसा रहा है आपका?
मेरा बचपन बहुत ख़राब रहा। अगर मान लीजिए एक इंसान अगर कोई गरीब रहता है तो उसका ज़िंदगी जो होता है ना, बचपन जो होता है मजदूरी में बीत जाता है।
हम्म
वैसे ही मेरा भी बचपन पूरा मजदूरी में बीत गया है, मतलब कि मजदूरी करते करते बीता है।
हम्म।
और हम लोगों का हालात बहुत ख़राब था। अब से, अभी से टाइम पे तो थोड़ा ठीक है, लेकिन पहले के टाइम पे बहुत ज़्यादा ख़राब था, जिसके वजह से हम लोगों के पापा और मम्मी के साथ काम करना पड़ता था। एक तरह से समझ लीजिए मेरा बचपन बहुत ख़राब था।
तो मम्मी पापा क्या करते हैं?
मम्मी पापा भी शुरू से वही काम करते थे। जानते हैं कि पढ़े लिखे लोग नहीं होते तो मेहनत मजदूरी करते हैं।
हम्म
तो वो लोग भी मतलब हम लोग को पालने के लिए, बच्चों को पालने के लिए मेहनत मजदूरी करते थे भट्ठे पे। और मतलब जब से मैंने होश संभाला तब से देखा कि पापा और मम्मी मेहनत मजदूरी कर रहे हैं, तो फिर हमारी फैमिली भी थोड़ी सी लंबी थी, तो हम लोगों ने भी सोचा कि चलिए हम लोग भी थोड़ा मेहनत करते हैं तो शायद कुछ पैसे आ जाएंगे तो अच्छे से ज़िंदगी गुजरेगी।
हम्म। अच्छा, मतलब कि आपका बचपना और मम्मी पापा का पूरा जवानी भट्ठा पे बीता, आप ये बोल रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, मेरा पूरा बचपन क्या, मेरा अभी तक मान लीजिए अभी से दो दो महीने पहले, एक महीने पहले तक मेरा ज़िंदगी है जो भट्ठे पे ही बीत रहा था।
हम्म
घर तो मान लीजिए एक आना जाना था, मतलब कि असली घर तो तेरा मेरा भट्ठा ही था।
हम्म।
वहीं पे हम लोग आठ से नौ महीना तक रहते थे। यहाँ पे तो बस दो तीन महीने रहते थे। और मम्मी पापा भी ऐसे ही काम करते थे, दो तीन महीने घर रहते थे, बाकी का टाइम भट्ठे पे ही बीतता था। और आप सबको पता होगा कि भट्ठे का जो ज़िंदगी है ना, बहुत कठिन होता है वहाँ पे।
बिल्कुल बिल्कुल। तो भट्ठा पे जा करके Laxman Instagram का स्टार कैसे बन गया?
देखिए, हम बचपन से एक चीज़ है मुझ में कि मैं बचपन से थोड़ा बहुत शायरी कर लेता था और कॉमेडी थोड़ा बहुत करता था, ठीक ना।
अच्छा। ओके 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 हाँ।
और क्या है कि मैं एक आदमी को श्रेय दूंगा जिसका फ़ैन मैं आज भी हूँ और उसका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, मरते दम तक उसका फ़ैन रहूँगा।
हाँ।
और उसी का वीडियो देखकर मैं पहले उसका वीडियो देखता था, तो वो भी गांव से था बेचारा, मतलब कि बहुत ही आदिवासी कैटेगरी से था।
अच्छा।
वो देखे कि बेचारा मतलब मेहनत कर कर के आगे बढ़ गया, स्टार बन गया। तो उसका वीडियो हम बहुत देखते थे। तो फिर हम सोचे कि अगर ये गरीब घर से ऐसा कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कर सकता। तो फिर मैंने थोड़ा थोड़ा शुरुआत किया, तो पहले तो नाकामियाँ हाथ लगी, फिर साल दो साल के बाद थोड़ा कामयाब होने लगा, तो हौसला बढ़ा, उसी वजह से मतलब सोशल मीडिया पे काम करने का हिम्मत बढ़ता गया।
कौन है वो शख्स जिसको देख करके Laxman सीखते हैं?
शायद उनका नाम नहीं लेना चाहूँगा, क्योंकि मैं उनको दिल में रखता हूँ, उनका नाम नहीं लेना चाहूँगा।
अच्छा। हाँ।
मैं हमेशा उनका फ़ैन रहूँगा और शायद जो भी मुझे आज जो भी हूँ मतलब समझ लीजिए सोशल मीडिया पे, शायद उसी इंसान की वजह से हूँ।
हाँ। अरे तो अपने गुरु का नाम लेने में क्या प्रॉब्लम है भाई?
<laughs> वो आप लोग शायद जानते होंगे, एक रांची का प्रिंस कुमार है।
हाँ। अच्छा, रांची का, वो भी मतलब कि आप ही के जैसा वीडियो बनाते हैं?
हाँ, वो भी शॉर्ट वीडियो बनाता था और ग्रुप में वीडियो बनाता था, बहुत फनी फनी वीडियो बनाता था।
हाँ। अच्छा।
तो उसका वीडियो मैं देखा करता था। बीगो वीडियो आप लोग जानते होंगे होगा तो उसका वो बहुत बड़ा स्टार था बीगो वीडियो का।
हाँ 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 हाँ। अच्छा।
तो उसका वीडियो देखता था, मुझे बहुत अच्छा लगता। वो गांव का लोकेशन होता था, गांव की बातचीत होती थी और मतलब कि एक ऐसा लगता था कि हाँ, एक गांव का लड़का उठ के अच्छा स्टार बन गया।
हम्म।
तो उसी से मैंने पूरा मतलब सीखा और फिर हिम्मत आया कि ये कर सकता है तो मैं भी कर सकता हूँ।
तो चैनल कब बनाए थे Instagram पे, अपने अकाउंट कब बनाए थे?
मैंने पहले बीगो में थोड़ा बहुत शुरुआत किया था, तो वहाँ पे ज़्यादा सफल नहीं हो पाया, तो करीब दो ढाई लाख फॉलोवर हुए, उसके बाद बीगो बंद हो गया।
हम्म। अच्छा।
फिर मैं वही भट्ठे पे काम करने लगा, कुछ सफल नहीं हुआ तो फिर भट्ठे पे काम करने लगा। तो फिर मैंने टिक्की को देखा, एक टिक्की एप्लीकेशन था, तो उसको देखा तो आ, मैंने अकाउंट बनाया उस पर, तो मुझे पता नहीं था कि उसमें क्या होता है क्या नहीं होता है।
हम्म है, हाँ।
तो बनाने के बाद मतलब कि फिर आईडी मैंने वेरीफाइड की, वेरीफाइड करने के बाद स्टार का उसमें ऑप्शन था, तो मेरा वीडियो सातवां वीडियो मेरा चला गया करीब अठारह उन्नीस मिलियन, सात वीडियो टिकी पे।
हम्म। अच्छा, टिकी पे? हाँ।
तो वहाँ से मतलब वहाँ मतलब अच्छा खासा जर्नी भी हुआ था और मेरा फॉलोवर भी वहाँ करीब सात लाख हो गए थे।
हाँ।
तो वो बंद हो गया। तो फिर मैंने मैंने घर आया, तो घर आके मैं सोचा कि जहाँ से शुरू किया था वहीं पे फिर आ गया। तो फिर हिम्मत हार गया था पूरा, घर आकर पड़ गया था। तो मेरा घर देख रहे होंगे थोड़ा सा बना हुआ है, तो वही घर बना रहा था मैं, पिलर खन रहा था।
हम्म हम्म हम्म
तो तो जिसके अंदर अगर कुछ चीज़ का हुनर होता है ना, उसको बर्दाश्त नहीं होता है।
हम्म हम्म बिल्कुल हाँ।
तो फिर मैं पिलर खड़ते खड़ते सोचा कि यार मेरे पास फ़ोन भी है, सब कुछ है, तो Instagram एक एप्लीकेशन है जिस पे हम वीडियो बना सकते हैं।
हम्म।
तो पहला वीडियो उसमें बनाया, वो मिलियन में चला गया, बस वहीं से Instagram को पकड़ लिया।
अच्छा, मतलब कि टिकी से आपको डिमोटिवेट हुए जब चैनल बंद, मतलब कि वो एप्लीकेशन ही बंद हो गया।
हम्म बिल्कुल।
उसके बाद Instagram पे घर में आप पिलर कर रहे थे, उसका वीडियो डाले और वो वीडियो वायरल हो गया।
हाँ, पहला ही वीडियो वन मिलियन चला गया था।
तो Instagram पे अब तक का सबसे ज़्यादा व्यूज वाला कौन सा वीडियो है Laxman का?
एक मेरा वीडियो है जिसमें मैंने एक शायरी बोला है, वो शायरी देखिए याद करके बोलते हैं।
हम्म।
उसमें मैंने शुरू में बोला था कि जो हम जो लोग परदेश में रहते हैं वो पैसे कमाकर जिस घर को बनाते हैं उसी घर में अच्छे से नहीं रह पाते हैं।
बिल्कुल।
जिस बच्चे के लिए पैसे कमाते हैं उनके साथ भी अच्छा से ज़िंदगी नहीं बिता पाते हैं। ज़्यादातर ज़िंदगी उनकी ना बाहर में ही बीतती है। तो उसी पे मैंने एक शायरी बोला था कि <clears throat> वक्त कहाँ से कहाँ आ गई, वक्त कहाँ से कहाँ आ गई, अब हमें भी कमाने की ज़रूरत आ गई। अब हमें भी शौक हो शौक था जवान होने का, हमें भी शौक था जवान होने का, जब जवान हुए तो जवानी परदेश खा गई। घर के हालातों ने इस कदर मजबूर कर दिया, घर के हालातों ने इस कदर मजबूर कर दिया, हम जिसके लिए कमाते हैं उसी से दूर कर दिया। ये मेरा शायरी अभी के टाइम पे करीब करीब बासठ मिलियन है।
अच्छा, Instagram पे 62 मिलियन व्यूज है।
हम्म।
अच्छा, तो भट्ठा पे जब आप काम करते हैं Laxman जी, और भट्ठा पे बहुत सारे लोग रहते हैं, तो कभी उन लोगों को बताने की कोशिश की है कि आप भी सोशल मीडिया पे काम करके अच्छा खासा करियर बना सकते हैं?
हम्म। बिल्कुल, मैं तो जहाँ पे रहता था वहाँ पे पूरे भट्ठे वाले को अगर कोई मुझसे पूछता था तो मैं उनको बताता था कि आप अगर मेहनत करना चाहते हैं तो कर सकते हैं और मेरा सपोर्ट जहाँ तक बनेगा मैं करूँगा आपका।
हम्म।
और उनको उनके पास क्या है देखिए ना, लोग क्या करते हैं ना कि सीधा जान जाते हैं कि मैं ईंट पार रहा हूँ, चाहे कोई भी काम कर रहा हूँ, जैसे मेहनत मजदूरी का काम होता है तो लोग उसको अपना ज़िंदगी मान लेते हैं, अपना सब सब कुछ मान लेते हैं, हार जाते हैं बिल्कुल।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। उसके बाहर सोचबे नहीं करते,
सोचने मतलब उनका माइंड उसी में रह जाता है उलझ के कि नहीं हम मजदूरी कर रहे हैं तो मजदूरी ही करना है।
हमको ईटा पारना है।
तो वो सोच इंसान को बदलना चाहिए। अगर आप मजदूर हैं तो सोशल मीडिया आज इतना बड़ा चीज़ है ना, आपको धूल में से उठाकर फूल बना देगा। तो जिस जो इंसान सोशल मीडिया को समझ गया, जान गया ना, तो समझ लीजिए कि वो कभी न कभी आगे बढ़ जाएगा।
अच्छा, आ, सोशल मीडिया सोशल मीडिया पे आपके अकाउंट पे हम अक्सर देखा करते हैं। हम भी एक मतलब कि बहुत इंटीरियर गांव के रहने वाले हैं और गांव का जब कोई लड़का सोशल मीडिया पे आकर के वायरल होता है, अपना करियर बनाता है, तो तमाम प्रकार की बातें उनको सुनने के लिए मिलती है। आपको कभी कोई बोलता है ऐसा कुछ?
बिल्कुल, देखिए हर इंसान के साथ ऐसा होता है, ऐसा नहीं कहूँगा कि नहीं होता है, होता है, समझे ना।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन वो सबको पीछे छोड़ के जो इंसान आगे बढ़ता है ना, वही सफलता प्राप्त करता है। अगर आप किसी की बातों में उलझ जाइएगा ना, तो आप आगे नहीं बढ़ पाइएगा।
लोगों के बातों को आप ताना मान करके लेते हैं, आशीर्वाद मान करके लेते हैं?
नहीं, अपना हौसला मानता हूँ।
अच्छा, मतलब कि लोग जो ताना दे रहे हैं वो हमको और मोटिवेट कर
उसको अपना हिम्मत उसको अपना हिम्मत बना लेते हैं।
कि नहीं इसको मतलब कि ये करना है।
बिल्कुल, अगर वो कोई मुझे बोले वीडियो बनाने समय या चाहे कुछ भी करते समय, तो मैं इतना ही कहता हूँ कि समय है, समय से बड़ा कुछ नहीं है।
हम्म। सब समय एक दिन करवा देगा, जो भी होना होगा समय ही करवाएगा।
बिल्कुल।
तो बहुत सारा मोटिवेशनल लाइंस भी आपके वीडियो पे हम देखते हैं, हमारे दर्शकों को भी कुछ मोटिवेट कीजिए।
मोटिवेट यही करना चाहूँगा कि आप कहीं भी किसी भी क्षेत्र में रहिए, तो कहते हैं दोस्तों कि इंसान कितना भी छोटा हो ना, उसका सोच बड़ा होना चाहिए। अगर आप आप बड़े आदमी भी हैं, अगर आपका सोच खराब है तो आप नीचे जाएंगे, अगर आप छोटे भी आदमी आपका सोच बड़ा है तो आप ऊपर जाएंगे। कहते हैं ना दोस्तों <clears throat> कि बदल जाओ वक्त के साथ, यह वक्त बदलना सीखो।
हाँ।
बदल जाओ वक्त के साथ, यह वक्त बदलना सीखो, मजबूरियों को मत कोसो, हर हाल में चलना सीखो।
मतलब कि कभी भी ये मत सोचो कि हम चलेंगे तो गिरेंगे, उठेंगे, चलना है सिर्फ।
बिल्कुल, जिस इंसान को ठोकर नहीं लगेगी ना, वो चलना नहीं सीखेगा। मान लीजिए कि जो बच्चे होते हैं, देख रहे हैं, बाप माई उनको कमा के देते हैं, वो पलंग पे खाते हैं, पीते हैं, सोते हैं, सो जाते हैं, घर के बाहर नहीं होते हैं।
हम्म। हम्म।
उनको कुछ पता नहीं है कि बाहर की दुनिया क्या है, बाहर में कितनी ठोकर लगेगी, कहाँ कहाँ पत्थर है, कैसे लोग हैं दुनिया में।
हम्म।
तो अगर आप ठोकर नहीं खाएंगे, लोगों के ताने नहीं खाएंगे, लोग आपको गलत नहीं कहेंगे, तो फिर आप आगे नहीं बढ़ पाइएगा।
हम्म। सीखने के लिए नहीं मिले।
बिल्कुल, आप आपको बाहर जाके ही ठोकर लगता है, चाहे दुनिया कुछ बोलती है, तभी आपको कुछ सीखने को मिलता है।
अच्छा, अ, अभी आप मतलब कि गांव में आए हुए हैं, भट्ठा पे बारिश हो रहा है तो बंद हो गया है, तो अब आगे भट्ठा पे ही रहना है या फिर गांव में रह करके वीडियो बनाइएगा?
हम्म। <clears throat> देखिए, अभी तो हम सोच रहे हैं कि अगर हालात बढ़िया रहा तो मतलब घर ही पे रह के वीडियो बनाएंगे। ये नहीं कह सकते कि मैंने भट्ठा छोड़ दिया, ठीक है ना, लेकिन इतना कहेंगे कि अगर हालात अच्छे से सुधर जाए तो अच्छा है, ऊपर वाली कृपा है कि छूट जाए तो अच्छा है।
हाँ। अच्छा, मतलब कि सोशल मीडिया आपको भट्ठा से आज़ादी दिलवा सकता है।
बिल्कुल, मैं तो मैं जान चुका हूँ सोशल मीडिया का पावर, जिनको नहीं पता होगा वो ना जाने, मुझे पता है।
हाँ। तो क्या क्या करवा सकता है social media Laxman ji?
Social media कैरी मिनाटी बना सकता है।
हाँ। <laughs> <laughs> मतलब इधर का कैरी मिनाटी तो आप ही हैं फिलहाल।
<laughs> और क्या? नहीं, ऐसा नहीं है। आ, मतलब मैं तो एक छोटा सा क्रिएटर हूँ, मुझसे भी बहुत बड़े बड़े क्रिएटर हैं बिहार में, ऐसा नहीं है।
हम्म। आपको देख देख करके भट्ठा पर वाले लोग सीखना स्टार्ट कर दिए हैं।
एक बात तो है, जब मैं जहाँ पे मेरा दो लाख फॉलोवर था तो मैं यहाँ से घर से भट्टे पे गया था।
हम्म। हम्म।
उस टाइम मैं जब भी स्क्रॉल करके Instagram का वीडियो देखता था तो उसमें वो लोग आते थे जो लोग बड़े लोग हैं, चाहे तो गांव के लोग हैं, वो सब आते थे वीडियो में।
हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन जब से मेरा दो मिलियन फॉलोवर हो गया ना, तब से मैंने देखा कि बहुत भट्टे पर के लोग वीडियो बना रहे हैं, बहुत।
हम्म।
तो इससे एक चीज़ लगता है कि मेरा वीडियो वो लोग देखे होंगे ज़रूर, और उन लोग सोचे होंगे कि एक भट्टे पे रहने वाला आदमी दो मिलियन पहुंचा सकता है, तो मैं भी क्यों नहीं शुरुआत करूं।
बिल्कुल हाँ।
तो वो लोग भी देख रहे हैं, लोग अच्छे खासे आगे बढ़ रहे हैं भट्टे पर से भी।
आ, मेरे विधानसभा क्षेत्र में एक भट्ठा है, उस भट्ठा का नाम नहीं लेना चाहेंगे।
बहुत लोगों की वीडियो मैंने देखा है।
वहाँ पे हम गए थे इंटरव्यू करने के लिए, वहाँ पे एक लेडी थी और वो भी वीडियो बनाती है, उसके भी डेढ़ दो लाख फॉलोअर्स हैं और वो बता रहे थे कि हम Laxman को देख करके सीखते हैं।
ये तो शायद <laughs> मेरा सौभाग्य होगा कि वो लोग देख कर सीखे होंगे।
हम्म।
और मुझे लगता है कि वो लोग जो मतलब ये एक महीने पहले वो लोग का वीडियो मैं नहीं देखता था, लेकिन जैसे ही मेरा दो मिलियन हुआ ना, तो भट्टे पर से वीडियो आने का बाढ़ लग गया।
हम्म।
बहुत लोग आया, लोगों का वीडियो आया और वहाँ पे मैंने देखा लोग अच्छे खासे फॉलोवर भी बना के रखे हुए हैं Instagram पे और फेसबुक पे।
बिल्कुल बिल्कुल।
लोग यूट्यूब पे उतना जल्दी नहीं ग्रो कर पाते, लेकिन Instagram फेसबुक पर मैंने देखा है कि लोग ग्रो हो रहे हैं धीरे धीरे करके।
हम्म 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 ग्रो हो रहा है। आगे कहाँ तक जाना Laxman जी आपको?
देखिए कहाँ तक जाना ये तो नहीं कह सकते, लेकिन किस्मत जहाँ ले जाए जाएंगे तो ज़रूर।
अरे आइटा पारते हुए आपका बहुत सारा मोटिवेशनल लाइंस था, एक दो को हमारे दर्शकों को भी सुनाइए।
हम्म। भट्ठा पे काम करते हुए तो बहुत मोटिवेशनल हम बातें किया करते थे और शायरी भी बोला करते थे।
हाँ। हाँ।
और बस यही कहेंगे कि आप कहीं भी काम कीजिए और काम करते रहिए, मेहनत करते रहिए। उसके अलावा भी आप दिमाग लगाते रहिए कि मुझे कहाँ पे सफल होना है। अगर मान लीजिए कि आप ईंट पारते पारते सफल नहीं हो रहे हैं, आप दो रुपये कमा रहे हैं, दो ही रुपये कमा रहे हैं, आपका सालाना मतलब कि बजट अच्छा नहीं है, तो आप उससे निकलने की कोशिश कीजिए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
क्योंकि अगर आप जिस में पैर फंसा के पड़े हुए हैं उसमें आपका ज़िंदगी नहीं चल रहा है, तो उससे निकलने की कोशिश कीजिए। उससे आगे आप करेंगे तो हो सकता है वहाँ ज़्यादा इनकम हो, वहाँ पर आपका पॉपुलैरिटी बढ़े। तो इंसान को ना बस यही मतलब हमेशा माइंड में ये रखना चाहिए कि मुझे आगे बढ़ना है, कुछ अलग करना है, और अलग करके ना अपना नाम बनाइए और आगे बढ़िए, कुछ पैसा कमाइए और समाज में इज्जत बनाइए।
मतलब क्या बोल रहे हैं कि कुएं का मेढक बन करके मत रहिए, कुएं के बाहर बहुत बड़ी जिंदगी है।
हाँ बिल्कुल। बहुत बड़ी ज़िंदगी है, बिल्कुल बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप। इंजाम एग्जाम्पल आप बहुत अच्छा दिए हैं।
<laughs>
ये बिल्कुल आप जो बोले ना बिल्कुल सही बात है। कुएं के बाहर जब मेढक निकलता है तब पता चलता है कि कितनी बड़ी दुनिया है, कितनी बड़ी धरती है। तो कुएं में मत जाके सिर्फ कुएं के बाहर भी आकर देखिए।
हाँ, तो दो चार गो शायरी और सेंटेंस हो जाए हमारे दर्शकों के लिए।
शायरी।
हाँ।
कहते हैं दोस्तों कि वक्त नूर को बेनूर कर देती है, वक्त नूर को बेनूर कर देती है, छोटे से ज़ख्म को नासूर कर देती है। ऐसा कौन होगा जो अपना घर गली छोड़कर परदेश जाना चाहता है?
हम्म।
ऐसा कौन होगा जो अपना घर गली छोड़कर परदेश जाना चाहता है, लेकिन वक्त और हालात सबको मजबूर कर देती है।
मतलब कि वही वक्त और हालात ने Laxman को मजबूर किया था और वो भट्ठा पे गए थे।
बिल्कुल।
और फिर भट्ठा से बाहर निकले तो पता चला कि एक और दुनिया है सोशल मीडिया का, और सोशल मीडिया पे आप अपना करियर बनाए।
बिल्कुल, और लोगों का प्यार मिला, सपोर्ट मिला, उनका मैं हाथ जोड़कर अभिनंदन करूंगा। जिन लोगों ने मुझे प्यार दिया, जितना भी दिया है, मेरे लिए बहुत ज़्यादा है। और मैं कुछ भी नहीं था, जो भी हूँ आजकल तो आप ही लोगों के वजह से हूँ। और मैं हमेशा यही कहूँगा कि आप लोगों का एहसान मुझ पर हमेशा बना रहेगा।
परिवार में कौन कौन है Laxman जी आपके?
परिवार में मेरा पूरा फैमिली है, मम्मी है, पापा हैं और भाई हैं, दो तीन भाई हम लोग हैं, बहनें पांच हैं, जिसमें से एक काजल को आप जानते ही होंगे।
हम्म। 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 हम्म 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 मोटिवेशनल लाइन।
और हाँ, वो भी मेरा ही रास्ता पकड़ के रखी है।
<laughs> अच्छा।
और और ऐसे तो बहुत लोग मतलब कि यहाँ पे हैं वीडियो बनाने, वैसा नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
मेरे मेरा भाई भी बनाता है, मेरा मम्मा का बेटा है, मौसा सब बनाते हैं।
अच्छा, Laxman जी के पूरे फैमिली हैं जो कि अभी गांव में फ़िलहाल रह रहे हैं।
हाँ बिल्कुल, सभी फैमिली हैं पूरे गांव में, मेरे भैया खाली नहीं है यहाँ पे।
अच्छा, हाँ, अब तो अपनी वाइफ को भी वीडियो में लाए हैं बहुत डिमांड के बाद।
बहुत मतलब कमेंट आ रहा था इतना ना कि क्या ही बताएं, आप लोग वीडियो देखे होंगे वो वाला, तो मुझे मजबूरन बनाना पड़ा क्योंकि अब लोगों का लोगों से हट के मैं कहीं जा भी नहीं सकता।
<laughs> हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। हाँ भाई, लोगों के ऊपर आ, क्या बोलते हैं कि लोग जो बोलेंगे, जो डिमांड करेंगे उसको पूरा करना आपका दायित्व बनता है।
बिल्कुल करना ही करना है। वो लोगों ने जो देख कर मुझे सपोर्ट किया है ना, वो लोग तो देखने को मांगे ही भैया कि आप भाभी के साथ बना रहे थे, आप क्यों छोड़ दिए, वही सब कमेंट आया था तो मैंने उन पे बनाया।
हम्म। अच्छा, मतलब कि भाभी भी पहले भट्टा पे ही रहती थी?
नहीं, वो नहीं जाती थी भट्टे पे, जब से शादी हुआ ना तो उसने भी मेरे हालातों से समझौता कर लिया।
हम्म। अरे तेरे के, तो क्या हालात थे उस समय के?
उस समय मेरा हालात और ज़्यादा ख़राब था। मान लीजिए कि हम लोग अगर मेरा बजट कितना कम था, मान लीजिए अगर पूरा बजट बताएंगे साल भर के ना तो लाख रुपए के अंदर था।
हम्म।
और लाख रुपए के अंदर में बजट में मान लीजिए कितना फैमिली थे हम लोग, करीब सत्रह अठारह फैमिली थे।
अठारह फैमिली का मतलब कि पूरा भरण पोषण करना एक लाख रुपए में।
एक लाख रुपए में, वो भी सालाना। और उसमें क्या है, शादी है और भाई बहन का शादी है, बच्चों का सबका दवाई बीरो ये सब देखभाल, खर्चा जानते हैं आजकल देख लीजिए लाख रुपए तो एक आदमी चला जाएगा साल सालाना में चला जाएगा बिल्कुल।
हम्म हम्म। हम्म हम्म, हम्म। अरे बिल्कुल, सालाना के महीना में अब खर्च है भाई। <laughs>
तो बजट बहुत कम था, हमारी फैमिली बहुत बड़ी थी। तो अभी भी कुछ खास बदला नहीं है, ये बात हम कहेंगे, लेकिन ये है एक उम्मीद बन गया है कि शायद बदलेगा।
शायद बदलेगा, उम्मीद पे पूरा दुनिया टिकी हुई है।
बिल्कुल, मेहनत है, इंसान को किस न, किस्मत है जो नहीं दे सकता है, लेकिन मेहनत आपको सब कुछ दे सकता है।
किस्मत के भरोसे मत बैठिए, क्या पता किस्मत आपके भरोसे बैठा हो।
नहीं बैठना, आपके भरोसे बैठा हो, बिल्कुल।
आपसे हम भी कुछ कुछ सीख रहे हैं लगता है।
चलिए अच्छा है, आपसे भी कुछ सीखने को मिला, हमसे भी कुछ सीख लिया, अच्छी बात है।
हाँ। अच्छा, आखिरी सवाल होगा Laxman भाई, आ, सोशल मीडिया पे लोग इसलिए भी नहीं आना चाहते हैं, गांव के लोग, उनको लगता है कि सोशल मीडिया पे हम आकर के सिर्फ वीडियो वगैरह तो बनाएंगे, लेकिन मेरा घर कैसे चलेगा इससे? तो सोशल मीडिया से कितना पैसा कमाया जा सकता है एक इंसान?
देखिए सबसे पहले तो कहेंगे सोशल मीडिया आपको नहीं कहता है कि आप काम छोड़ दीजिए।
हम्म हम्म हम्म
मैंने छोड़ा? नहीं नहीं छोड़ा। अठारह घंटे ईंट बनाता था, फिर भी वीडियो बनाता था कि नहीं बनाता था?
हम्म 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 हम्म
तो सोशल मीडिया पहले ही नहीं कहता है आप काम छोड़िए, काम करते करते भी आप वीडियो बनाइए, उससे ज़्यादा आपका वीडियो जाता है। ये मान लीजिए अगर कहीं काम कर रहे हैं आप और कुछ मोटिवेशनल चाहे लिपसिंग कुछ भी कर रहे हैं ना, तो उससे आपका वीडियो ज़्यादा जाता है, क्योंकि आजकल लोग चेहरा के साथ साथ बैकग्राउंड भी देखना चाहते हैं कि बैकग्राउंड में क्या हो रहा है।
हम्म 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 बिल्कुल।
तो कोई एक्टिविटी मतलब आके बैकग्राउंड में हो रहा है पीछे ना, बैक में, तो आपका वीडियो ज़्यादा चलता है, लोग रुक के देखते हैं आपके वीडियो को।
हम्म
और काम करते करते भी वीडियो बनाइए। और पैसा जहाँ तक कमाने की बारी आती है तो मैं इतना ही कहूँगा कि उतना आपका सोच नहीं होगा जितना आपको पैसा मिल सकता है सोशल मीडिया से।
हम्म हम्म सोशल मीडिया से। आप अपने दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं यही कहूँगा कि आप कहीं भी हों और अगर आपको लगता है कि आप बेरोज़गार हैं, आपको कुछ नहीं कर सकते, तो एक बार सोशल मीडिया पे ट्राई कीजिए। आपके पास अगर कोई हुनर है, कोई मतलब कि आप कुछ कर सकते हैं, अलग कुछ कर सकते हैं, सोशल मीडिया पे ट्राई करके देखिए एक बार अच्छे से। गलत मैसेज मत दीजिए, अच्छे वीडियो बनाइए, हो सकता है कि किस्मत आपका चमक जाए।
सर। चलिए, हमारे बगल में मौजूद थे Laxman जी, जो कि अपने जर्नी के बारे में बताए और ये बता रहे हैं कि एक समय ऐसा था कि हमारे पास खाने के लिए अन्न नहीं था, अन्न के लिए मोहताज थे। फिर ये भट्ठा पे गए, पूरा जवानी और पूरा बचपन भट्ठा पे बीता इनका भी और इनके माता पिता का भी। उसके बाद ये एक रांची के कोई क्रिएटर थे, उनको देखना स्टार्ट किए और उनको देख करके सीखे और सीख करके Instagram पे अपना करियर बनाए, सोशल मीडिया पे अपना करियर बनाए। और ये बता रहे हैं कि मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो एक आ, शायर हम भी सुना देते हैं कि लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती।
यानी कभी हार नहीं होती।
तो Laxman जी कोशिश किए और कभी पीछे मुड़ करके नहीं देखे कि क्या छूटा है। अब ये पीछे मुड़ना भी नहीं चाहते हैं क्योंकि बहुत आगे निकल चुके हैं और बहुत आगे इनको जाना भी है। बाकी सोशल मीडिया के पावर के बारे में और Laxman जी के बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हमेशा ही देश दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों से और ऐसे ऐसे गांव के छुपे हुए कलाकारों से मिलवाते रहते हैं और आगे भी मिलवाते रहेंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहना Nalanda Dastak. धन्यवाद।